Hello everyone, welcome to top trending GK. आज के इस वीडियो में 27 फरवरी को एनटीपीसी फ़र्स्ट शिफ्ट में पूछे गए मैथ्स के क्वेश्चन एनालिसिस करेंगे। सभी क्वेश्चन 100% रियल और ऑथेंटिक है। तो बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ।
सवाल कंटिन्यू करें उससे पहले मैं आपको बता दूं, जिन भी कैंडिडेट का भी एनटीपीसी का एग्जाम नहीं हुआ है या फिर अन्य किसी भी सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप डेली एक मॉक टेस्ट जरूर लगाइएगा, क्योंकि डेली बहुत से कैंडिडेट मैसेज करते हैं कि टाइम मैनेजमेंट के कारण उनके मैथ के सवाल मिस हो जाते हैं, कम समय मिलता है, सवाल ज़्यादा होता है, इसलिए आपकी प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाती है। प्रैक्टिस के लिए टेस्ट बुक आपके लिए एक बेहतरीन ऑफर लेकर आए हैं। आपको दो सौ निन्यानवे तीस रुपये और कम कर दीजिएगा यदि आप T T G K coupon code apply करोगे तो आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलने वाला है। सौ प्लस एग्जाम्स के जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जाम है, एसएससी, बैंकिंग, रेलवे, सारे मॉक टेस्ट आपको एक वर्ष की वैलिडिटी में एक ही पास के अंतर्गत मिल रहे हैं। इस अपॉर्चुनिटी का लाभ उठाने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हो। ये टेस्ट सीरीज ग्रुप डी के एक सौ सत्तर मॉक टेस्ट है, एनटीपीसी के एक सौ बासठ मॉक टेस्ट है, अन्य जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जाम है एक ही पास के अंतर्गत आपको सारे मॉक टेस्ट मिल रहे हैं।
और सबसे पहला क्वेश्चन है ए प्लस बी बराबर है 45 डिग्री और आपको पूछा गया है एक प्लस टेन ए इंटू एक प्लस टेन बी का मान कितना होगा। तो इसका सही आंसर होगा दो। ये दो कैसे आएगा ये भी अपन अभी प्रूव कर लेंगे, लेकिन आपको याद रखना है जब भी आपको एग्जाम में दिया गया हो ए प्लस बी बराबर पैंतालीस डिग्री है और आपको पूछा गया हो एक प्लस टेन ए इंटू एक प्लस टेन बी, तो आपको इसका सही आंसर करना है दो। आपको दिया है ए प्लस बी बराबर पैंतालीस डिग्री है। अब अपन दोनों तरफ टेन से गुणा कर देते हैं तो ये हो जाएगा टेन ए प्लस बी बराबर ये हो जाएगा टेन पैंतालीस डिग्री, ये हो जाएगा टेन ए प्लस बी और यह है टेन पैंतालीस डिग्री। तो टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला हो जाएगा tan A plus tan B बटा एक minus tan A into tan B और बराबर में है टेन पैंतालीस, टेन पैंतालीस का मान हो जाएगा एक। अब इसको अपन आगे सोल्व करते हैं तो ये तो हो जाएगा इधर मल्टीपल और आपके पास बचेगा जब minus tan A into tan B को इधर लेके आए तो ये हो जाएगा प्लस का, तो यहाँ पे हो जाएगा tan A into tan B बराबर में आपके पास बच जाएगा एक। अब अपन दोनों साइड एक एक ऐड कर देते हैं, एक ऐड करेंगे अपन एल एच एस में और एक ऐड करेंगे अपन आर एच एस में। इसको अपन दूसरी स्लाइड में सोल्व करते हैं तो ये हो जाएगा tan A plus tan B plus tan A into tan B plus एक, क्योंकि अपन ने इसमें एक ऐड किया था और इधर भी अपन ने एक ऐड कर दिया। अब अपन क्या करते हैं टेन ए और एक को साथ में ले लेते हैं तो ये हो जाएगा टेन ए प्लस का वन। अब अपन क्या करेंगे इन दोनों में से टेन बी कॉमन ले लेंगे तो ये हो जाएगा टेन बी और आपके पास बच जाएगा टेन ए प्लस वन बराबर आपके पास चल रहा है दो। अब यहाँ से अपन tan A plus one, tan A plus one में से एक कॉमन ले लेंगे तो आपके पास यहाँ पे हो जाएगा टेन ए प्लस वन, ठीक है। उसके बाद में आपके पास क्या बचेगा, यहाँ से अपन ने tan A plus one common ले लिया तो यहाँ पे आपके पास बच जाएगा वन और इधर आपके पास बच जाएगा टेन बी और बराबर में आपके साथ चल रहा है दो। और ये आपसे पूछा गया था tan A plus one tan B plus one का मान कितना होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दो। इसको स्टार्ट से देख लेते हैं। आपको दिया था ए प्लस बी बराबर पैंतालीस डिग्री है और आपको पूछा गया था एक प्लस टेन ए और एक प्लस टेन बी का मान कितना होगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दो। दो कैसे होगा, इसको अपन प्रूव करते हैं। तो अपन क्या करेंगे, ए प्लस बी बराबर पैंतालीस डिग्री है, इनको दोनों साइड टेन से गुणा कर लेंगे तो ये हो जाएगा टेन ए प्लस बी और ये हो जाएगा टेन पैंतालीस degree. Tan A plus B का फॉर्मूला होता है tan A plus tan B बटा one minus tan A tan B बराबर में हो जाएगा एक, क्योंकि टेन पैंतालीस का मान होता है एक। अब यहाँ से अपन इसको इधर मल्टीपल कर देंगे तो ये हो जाएगा tan A plus tan B बराबर, इसको इधर मल्टीपल करेंगे तो ये हो जाएगा one minus tan A into tan B. अब अपन क्या करते हैं, इधर से अपन tan A plus tan B को इधर ले आते हैं, ये माइनस का तो प्लस का हो जाएगा और आपके पास बचेगा tan A plus tan B और इधर ये प्लस का हो जाएगा tan A into tan B बराबर हो जाएगा एक। अब अपन आर एच एस और एल एच एस में एक एक ऐड कर देते हैं। ऐड करने के बाद में हो जाएगा tan A plus tan B plus tan A into tan B, इसमें अपन ने ऐड कर दिया एक और इधर भी अपन ने ऐड कर दिया एक। अब इसके बाद में क्या करते हैं, टेन ए और एक को एक साथ ले लेते हैं तो ये हो जाएगा टेन ए प्लस एक प्लस, अब यहाँ से अपन टेन बी कॉमन ले लेते हैं, टेन बी कॉमन लिया तो ये हो जाएगा टेन ए प्लस एक बराबर ये हो जाएगा एक और एक हो जाएगा दो। अब अपन क्या करते हैं, टेन ए प्लस वन और टेन ए प्लस वन इनमें से कॉमन ले लिया अपन ने टेन ए प्लस वन, यहाँ से आपके पास बचेगा एक और यहाँ से बच जाएगा टेन बी बराबर आपके पास चल रहा है दो और ये प्रूव भी हो गया, ये आपको पूछा गया था टेन ए प्लस वन और टेन बी प्लस वन कितना हो गया दो। अब यहाँ से आपको और भी पॉइंट याद रखने हैं और आपको उनका सीधा मान याद रखना है। जैसे आपको दे रखा हो ए प्लस बी बराबर पैंतालीस डिग्री या फिर आपको दे रखा हो दो सौ पच्चीस डिग्री और आपसे पूछा हो एक प्लस टेन ए इंटू एक प्लस टेन बी तो इसका सही आंसर होगा दो। या फिर आपसे पूछा हो ए प्लस बी बराबर पैंतालीस डिग्री या फिर दो सौ पच्चीस डिग्री और आपको कोट में पूछा हो और आपको पूछा हो एक माइनस कोट ए इंटू एक माइनस कोट बी तो इसका भी आंसर होगा दो। या आपको ऐसे भी पूछ सकता है कोट ए माइनस एक इंटू कोट बी माइनस एक, तो भी इसका आंसर कितना होगा दो। आपको एग्जाम में ऐसे भी पूछा जा सकता है ए माइनस बी बराबर आपको दिया हो पैंतालीस डिग्री या फिर आपको दिया हो दो सौ पच्चीस डिग्री और आपको पूछा हो एक प्लस टेन ए इंटू एक माइनस टेन बी तो भी इसका आंसर कितना होगा दो।
आपको इसे भी पूछा जा सकता है एक माइनस कोट ए इंटू एक प्लस कोट बी, तो भी इसका आंसर कितना होगा? दो। आपको और भी पॉइंट याद रखने हैं, जैसे a plus B plus C बराबर नब्बे डिग्री है तो ये होगा tan A into tan B plus tan B into tan C plus tan C into tan A बराबर होता है एक, या फिर होता है cot A plus cot B plus cot C बराबर होता है cot A into cot B into cot C. यह कंडीशन तब की है जब आपको दे A plus B plus C बराबर नब्बे डिग्री। अगर आपको दे A plus B plus C बराबर एक सौ अस्सी डिग्री तो ये होगा tan A plus tan B plus tan C बराबर tan A into tan B into tan C, या फिर ये होगा cot A into cot B plus cot B into cot C plus cot C into cot A बराबर होगा एक। तो उम्मीद करता हूँ ये सारी चीज़ें आपको समझ में आई होगी। आगे आने वाली एग्जाम में आपको जरूर पूछा जाएगा, तो आप इनको अच्छे से याद करके जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है ए रेशियो बी आपको दिया है थ्री रेशियो टू और आपको पूछा है two A square plus three B ratio seven A plus five B का मान कितना होगा। तो आपको दिया है ए का मान दिया है आपको थ्री और बी का मान आपको दिया है टू और आपको पूछा है two A square plus three B upon seven A plus five B. अब करना क्या है, यहाँ से आपको वैल्यू पुट करनी है। ए का मान है थ्री और बी का मान है टू, इसको पुट करना है तो ये हो जाएगा टू इंटू ए स्क्वायर, का मान है थ्री और थ्री का स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा nine plus three into B का मान दे रखा है टू, तो यहाँ पे रखेंगे अपन two upon seven into three plus five into two. अब इसको सोल्व करते हैं, नाइन इंटू टू करेंगे तो ये हो जाएगा eighteen plus three into two करेंगे तो ये हो जाएगा six upon seven into three करेंगे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी वन और ये हो जाएगा टेन। इनको ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर अपॉन थर्टी वन। तो इसका सही आंसर होगा चौबीस अनुपात इकतीस, इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कोस बयालीस डिग्री बराबर है पी और आपको पूछा है टेन अड़तालीस का मान कितना होगा। तो आपको दिया है कोस बयालीस डिग्री बराबर है पी। अब कोस बयालीस को मैं क्या लिख सकता हूँ, कोस नब्बे माइनस अड़तालीस बराबर हो जाएगा पी। मैंने इसको नब्बे माइनस अड़तालीस लिखा क्योंकि जब नब्बे में से अड़तालीस जाएंगे तो क्या बचेगा आपके पास, बयालीस। तो मैं लिख सकता हूँ कोस नब्बे माइनस अड़तालीस। अब आपको पता है कोस नब्बे माइनस थीटा होता है साइन थीटा, तो इसको मैं लिखूंगा साइन थीटा, यहाँ हो जाएगा साइन और थीटा का मान आपके पास अड़तालीस बराबर कितना है पी। अब आपको पता है साइन थीटा बराबर होता है लंब बटा कर्ण, तो आपको पता है पी के नीचे अपन मान सकते हैं एक, तो यहाँ से आपके पास लंब हो जाएगा पी और कर्ण हो जाएगा एक। अब मैं निकालता हूँ आधार और आधार का मान हो जाएगा वन माइनस पी स्क्वायर। लेकिन आपको पूछा गया है टेन अड़तालीस डिग्री, टेन थीटा का मान होता है लंब बटा आधार। आपको पता होगा टेन थीटा का मान होता है लंब बटा आधार। आपके पास लंब है पी और आधार हो जाएगा root one minus P square. तो टेन अड़तालीस डिग्री का मान हो जाएगा लंब बटा आधार और लंब का मान है पी और आधार का मान है root one minus P square. तो इसका सही आंसर हो जाएगा P upon root one minus P square. Next question है, एक समबाहु त्रिभुज की भुजा चार रूट तीन है, तो आपको बताना है कि त्रिभुज की ऊंचाई कितनी है। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई निकालने का फॉर्मूला होता है अंडर रूट तीन बटा दो इंटू ए, और ए हो जाएगी समबाहु त्रिभुज की भुजा। तो समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई हो जाएगी अंडर रूट तीन बटा दो इंटू ए, और ए का मान आपको दिया है चार रूट तीन। अब इसको सोल्व करते हैं तो दो से चार डिवाइड हो जाएगा दो बार, और रूट तीन और रूट तीन को मल्टीपल करेंगे तो ये हो जाएगा तीन, और आपके पास बचा है दो, इसको मल्टीपल करेंगे तो ये हो जाएगा छः। तो समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई आ जाएगी छः। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिभुज ए बी सी में बी नब्बे डिग्री है जबकि सी है पैंतालीस डिग्री, और आपको दिया है डी ए सी का मध्य बिंदु है। यदि ए सी भुजा का मान चार रूट दो है तो आपको बताना है कि भुजा बी डी का मान क्या होगा। तो ये आपको क्वेश्चन में दिया गया है। आपको बोला गया है ए बी सी एक त्रिभुज है जिसमें बी है नब्बे डिग्री, और आपको दिया है ए सी का मध्य बिंदु है डी, और आपको दिया है ए सी भुजा है चार रूट दो, और आपको पूछा है बी डी भुजा की लंबाई कितनी होगी। आपको क्वेश्चन में दिया है ए सी का मध्य बिंदु है डी, और आपको ये भी दिया है ए सी भुजा है चार रूट दो, तो ए डी भुजा हो जाएगी दो रूट दो। अब आपको पता होना चाहिए जब त्रिभुज आपको नब्बे डिग्री दिया हो और आपको ए सी का मध्य बिंदु दिया हो तो यहाँ से हो जाएगा ए डी बराबर सी डी और इसी के बराबर होगा बी डी। ये हो जाएगा ए डी बराबर सी डी बराबर बी डी और इनके बराबर है दो रूट दो, तो बी डी का मान आ जाएगा दो रूट दो, तो इसका सही आंसर होगा दो रूट दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए किसी कार्य को बारह दिन में कर सकता है जबकि बी उसी कार्य को पंद्रह दिन में कर सकता है, और वे सी के साथ मिलकर उसी कार्य को पाँच दिन में कर सकते हैं। उनको इस कार्य के लिए दो हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये मिलते हैं। तो आपको बताना है कि सी को कितने रुपए मिले। तो आपको दिया है ए काम करता है बारह दिन में जबकि बी काम कर सकता है पंद्रह दिन में, और वे तीनों मिलके काम करते हैं पाँच दिन में। अब अपन टोटल काम निकालते हैं। टोटल काम निकालने के लिए अपन इनका एलसीएम लेते हैं और इनका एलसीएम हो जाएगा साठ। अब निकालते हैं कि ए की एफिशिएंसी कितनी है, तो ए की हो जाएगी पाँच, बी की हो जाएगी चार, जबकि इन तीनों की मिलके हो जाएगी बारह। यहाँ से आपको नजर आ रहा होगा ए की एफिशिएंसी है पाँच, बी की है चार। अब अपन निकालते हैं सी की, और सी की निकालने के लिए क्या करेंगे, टोटल में से अपन ए प्लस बी की घटा देंगे और ए प्लस बी की हो जाएगी नौ, बारह में से नौ घटाएंगे तो सी की हो जाएगी तीन। अब आपको क्वेश्चन में दिया है कि इन तीनों को मिलते हैं अट्ठाईस सौ अस्सी रुपये, यानी इन तीनों की एफिशिएंसी है बारह और इनका मान आपको दिया है दो हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये। जब बारह का मान है दो हज़ार आठ सौ अस्सी तो एक का मान हो जाएगा दो सौ चालीस। लेकिन आपको पूछा गया है सी को कितने रुपए मिले, तो सी की एफिशिएंसी है तीन। जब एक की वैल्यू दो सौ चालीस है तो तीन को दो सौ चालीस से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा सात सौ बीस। तो इसका सही आंसर होगा सात सौ बीस। सी को पैसे मिले हैं सात सौ बीस रुपये। नेक्स्ट क्वेश्चन है पाँच बटा सात नौ बटा पाँच के व्युत्क्रम के योग का व्युत्क्रम कितना होगा। आपको क्वेश्चन में दिया है पाँच बटा सात और नौ बटा पाँच, फिर आपको बोला है कि इनका व्युत्क्रम का योग यानी इनका व्युत्क्रम करेंगे। सपोज कीजिए आपके पास ए और बी कोई राशि है, अब आपको बोला गया है कि इसको व्युत्क्रम करना है तो ये क्या हो जाएगा एक बटा ए और ये हो जाएगा एक बटा बी, यानी वो राशि अपॉन में चली जाती है। तो आपको दिया है पाँच बटा सात और इसको अपॉन में लेके जाएंगे तो ये उल्टा हो जाएगा और ये हो जाएगा पाँच बटा नौ। और आपको दिया है कि आपको इनका योग करना है, अपन इनका योग करते हैं, इनका अपन एलसीएम लेते हैं और एलसीएम हो जाएगा पैंतालीस और पाँच का भाग पैंतालीस में देंगे तो नौ बार जाएगा, और नौ को सात से मल्टीपल करेंगे तो ये हो जाएगा तिरसठ प्लस नौ का भाग पैंतालीस में देंगे तो पाँच बार जाएगा, पाँच को पाँच से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा पच्चीस। अब इनको ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा अट्ठासी बटा पैंतालीस। लेकिन आपको क्वेश्चन में दिया है व्युत्क्रम के योग का व्युत्क्रम, यानी अपन को इसका दोबारा व्युत्क्रम करना है, यानी इसका उल्टा हो जाएगा तो ये हो जाएगा पैंतालीस बटा अट्ठासी। तो इसका सही आंसर होगा पैंतालीस बटा अट्ठासी। नेक्स्ट क्वेश्चन है x बराबर रूट तीन बटा दो है और आपको पूछा गया है रूट एक्स प्लस एक प्लस रूट एक्स माइनस एक का मान कितना होगा। तो ये आपको क्वेश्चन में दिया है x बराबर है रूट तीन बटा दो और आपको पूछा गया है रूट एक्स प्लस एक प्लस रूट एक्स माइनस एक। यहाँ पे अपन x का मान रखते हैं। अब इन दोनों टर्म में से अपन किसी एक को सोल्व कर लेते हैं और यहाँ पे अपन x का मान रखते हैं तो ये हो जाएगा root three upon two plus का वन। अब इसको सोल्व करते हैं तो ये हो जाएगा root three plus two upon two. अब अपन क्या करते हैं, इसको अपन ऊपर नीचे दो से मल्टीपल कर लेते हैं। अब ये हो जाएगा two root three plus four upon four और इसके ऊपर क्या है रूट। ऐसा अपन इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये हो जाएगा रूट, ये होगा रूट थ्री प्लस वन का होल स्क्वायर बटा चार। अंडर रूट तीन प्लस एक का होल स्क्वायर खोलेंगे तो अपने पास आएगा दो रूट तीन प्लस चार और अपॉन में आपके पास है चार। अब इसको सोल्व करते हैं तो रूट से कट जाएगा दो और आपके पास बचेगा अंडर रूट तीन प्लस एक बटा, अब ये अंडर रूट चार है, जब रूट से बाहर आएगा आपके पास बचेगा दो, तो आपके पास बच गया अंडर रूट तीन प्लस एक बटा दो। इसी टाइप से इसको सोल्व करेंगे तो आपके पास बचेगा अंडर रूट तीन माइनस एक बटा दो। यहाँ से आपके पास दो मान आ चुके हैं। रूट एक्स प्लस वन का मान आपके पास आया है रूट तीन प्लस एक बटा दो और रूट एक्स माइनस एक का मान आया है रूट थ्री माइनस एक बटा दो। अब इन दोनों को अपन ऐड करेंगे तो आपके पास लास्ट में बचेगा रूट तीन। आप लोग ऐड करके देख लेना, आपके पास बचेगा रूट तीन और इसका सही आंसर हो जाएगा रूट तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है A plus B plus C बराबर है तीन, जबकि A square plus B square plus C square आपको दिया है छः और आपको दिया है ए बी सी का मान है दो और आपको पूछा गया है एक बटा ए प्लस एक बटा बी प्लस एक बटा सी का मान कितना होगा। अब इसको सोल्व करते हैं, अपन करते हैं A plus B plus C का अपन होल स्क्वायर करते हैं तो ये आपके पास आएगा A square plus B square plus C square plus two A B plus B C plus C A. अब यहाँ से अपन वैल्यू पुट करते हैं, A plus B plus C का वैल्यू पुट करेंगे, A plus B plus C का मान है तीन और तीन के स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा नौ बराबर आपके पास दिया है A square B square plus C square का मान है छः प्लस टू और ये चल रहा है आपके पास A B plus B C plus C A. अब इसको सोल्व करते हैं, जब छः इधर आएगा और नौ में से छः जाएगा तो आपके पास बचेगा तीन बराबर दो और आपके पास चल रहा है A B plus B C plus C A. अब यहाँ से A B plus B C plus C A का मान निकालते हैं तो ये हो जाएगा तीन बटा दो, आपके पास आ जाएगा A B plus B C plus C A और इसका मान हो जाएगा तीन बटा दो। लेकिन आपको क्वेश्चन में पूछा गया है एक बटा ए, एक बटा बी और एक बटा सी। अब इसको आगे सोल्व करते हैं, आपको पूछा गया है एक बटा ए प्लस एक बटा बी प्लस एक बटा सी। अब इसका एलसीएम लेते हैं तो इसका एलसीएम आ जाएगा A into B into C और ऊपर आपके पास हो जाएगा B C plus C A plus A B. यहाँ से अपन ने निकाला था A B plus B C plus C A का मान है तीन बटा दो। अब यहाँ पे अपन पुट करते हैं तो ये हो जाएगा तीन बटा दो बटा आपको क्वेश्चन में दिया है ए बी सी का मान आपको दिया है दो। अब ये दो भी अपन यहाँ पे पुट कर देते हैं तो ये हो जाएगा दो। अब इसका मान हो जाएगा तीन बटा चार, तो आपके पास मान आ जाएगा तीन बटा चार। ये इसका करेक्ट आंसर था। तो I hope को आपको समझ में आया होगा। इस क्वेश्चन को मैं दोबारा से रिपीट कर देता हूँ। आपको दिया है A plus B plus C बराबर है तीन, A square B square plus C square है छः और आपको दिया है ए बी सी का मान है दो और आपको पूछा गया है one upon A plus one upon B plus one upon C का मान कितना होगा। आपको पता होगा A plus B plus C का होल स्क्वायर होता है A square plus B square plus C square plus two A B plus B C plus C A. अब आपको दिया है A plus B plus C का मान है तीन और तीन का स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा नौ और आपको दिया है A square B square C square का मान है छः, ये हो जाएगा दो और जो आपके पास साथ में चल ही रहा है। जब छः को अपन इधर लेके आएंगे और नौ में से छः जाएगा तो ये हो जाएगा तीन और A B plus B C plus C A का मान हो जाएगा तीन बटा दो। और आपको क्वेश्चन में पूछा गया था one upon A, one upon B और वन अपॉन सी, इनका एलसीएम लेंगे तो ये हो जाएगा A into B into C और ऊपर आपके पास आ जाएगा B C plus C A plus A B और इसका मान अपन ने निकाला था तीन बटा दो और क्वेश्चन में ए बी सी का मान दिया है आपको दो। अब इसको सोल्व करेंगे तो आपके पास आ जाएगा तीन बटा चार, तो इसका सही आंसर होगा तीन बटा चार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दस संख्याओं का औसत सत्तर है जबकि पाँच संख्याओं का औसत है तीस, तो आपको बताना है कि कुल संख्याओं का औसत कितना होगा। आपको दिया है दस संख्याओं का औसत है सत्तर जबकि पाँच संख्याओं का औसत है तीस। आपको दिया है दस संख्याओं का औसत है सत्तर। अब अपन इनका योग निकालते हैं तो क्या हो जाएगा दस इंटू सत्तर, तो इनका योग हो जाएगा सात सौ। फिर आपको दिया है पाँच संख्याओं का औसत है तीस, अब अपन पाँच इंटू तीस करेंगे तो इनका योग हो जाएगा डेढ़ सौ। अब आपको पता है औसत होता है राशियों का योग बटा राशियों की संख्या। अब अपन इनका योग करेंगे, सात सौ और डेढ़ सौ का योग करेंगे तो ये हो जाएगा साढ़े आठ सौ और आपके पास संख्या हो जाएगी दस प्लस पाँच, संख्या हो जाएगी पंद्रह। जब इसको सोल्व करेंगे तो आपके पास आंसर आएगा छप्पन सही दो बटा तीन, तो कुल संख्याओं का औसत हो जाएगा छप्पन सही दो बटा तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आठ पॉइंट एक सात को घंटा, मिनट और सेकंड में परिवर्तन कीजिए। तो आपको बोला गया है आठ पॉइंट एक सात को घंटा, मिनट और सेकंड में चेंज कीजिए। जब इसका पॉइंट हटाएंगे तो आपके पास नीचे आ जाएगा सौ। अब आपको करना क्या है, सौ का भाग आपको देना है आठ सौ सत्रह में। जब सौ का भाग आठ सौ सत्रह में देंगे तो आठ बार जाएगा और आपके पास यहाँ पे आ जाएगा आठ सौ और आपके पास शेषफल बचेगा सत्रह, यानी आपके पास घंटा आ गया है आठ घंटा। अब इसको आगे सोल्व करते हैं, यहाँ से हो जाएगा आठ सही सत्रह बटा सौ। अब इसको मिनट में चेंज करेंगे, इसके लिए अपन इसको साठ से मल्टीपल कर देते हैं, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा और ये हो जाएगा एक सौ दो बटा दस। अब करना क्या है, दस का भाग आपको देना है एक सौ दो में। जब दस का भाग एक सौ दो में देंगे तो ये भाग जाएगा दस बार और आपके पास यहाँ पे आ जाएगा सौ और शेषफल बचेगा दो, तो आपके पास मिनट आ जाएगी दस। तो पहले आपके पास आठ घंटे आ गए थे, अब आपके पास आ चुकी है दस मिनट और आपके पास बचेगा दो बटा दस। अब इसको सेकंड में चेंज करेंगे, इसके लिए अपन साठ से मल्टीपल कर लेते हैं, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा और छः को दो से मल्टीपल करेंगे तो ये हो जाएगा बारह, तो सेकंड हो जाएगी बारह। तो इसका सही आंसर होगा आठ घंटा दस मिनट और बारह सेकंड। जब अपन ने आठ पॉइंट एक सात को चेंज किया तो घंटा आ गया आठ, मिनट आ गई दस और सेकंड आ गई बारह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहन सोहन की तुलना में तीन गुना ज़्यादा कुशल है, वे साथ मिलकर किसी कार्य को 21 दिनों में कर सकते हैं। तो आपको बताना है कि सोहन अकेला कितने दिन में कार्य कर सकता है। तो आपको दिया है मोहन सोहन की तुलना में तीन गुना अधिक ज़्यादा कुशल है, ये इनकी आ जाएगी एफिशिएंसी। इन दोनों की एफिशिएंसी देखेंगे तो इन दोनों को एफिशिएंसी का योग आ जाएगा। अब आपको दिया गया है दोनों मिलकर कार्य को करते हैं 21 दिनों में, जब एफिशिएंसी को अपन 21 से गुना करेंगे तो इनका टोटल काम आ जाएगा चौरासी। अब आपको बोला गया है अकेला सोहन कितने दिन में कार्य कर सकेगा। सोहन की एफिशिएंसी है एक, जब चौरासी में एक का भाग देंगे तो भी आपके पास कितना आएगा चौरासी, यानी सोहन काम करेगा चौरासी दिन में। ये इसका करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था सरलीकरण से और आपको क्वेश्चन मिला था जीरो पॉइंट तीन की पावर चार प्लस जीरो पॉइंट दो की पावर चार और इसमें भाग देना है जीरो पॉइंट तीन की पावर दो माइनस जीरो पॉइंट दो की पावर दो का। तो आपको क्वेश्चन मिला है जीरो पॉइंट तीन की पावर चार प्लस जीरो पॉइंट दो की पावर चार भाग जीरो पॉइंट तीन की पावर दो माइनस जीरो पॉइंट दो की पावर दो। अब इसको सोल्व करते हैं और यह जीरो पॉइंट तीन की पावर चार और इसको सोल्व करेंगे तो आएगा जीरो पॉइंट जीरो आठ एक, आगे है जीरो पॉइंट दो और इसकी पावर है चार, इसको सोल्व करेंगे तो आपके पास आएगा जीरो पॉइंट जीरो एक भाग नीचे आपको दिया है जीरो पॉइंट तीन का स्क्वायर माइनस जीरो पॉइंट दो का स्क्वायर, ये आपके पास हो गया है A square minus B square. आपको पता है A square minus B square होता है A plus B into A minus B. A plus B करेंगे यानी जीरो पॉइंट तीन प्लस जीरो पॉइंट दो करेंगे तो आपके पास आ जाएगा जीरो पॉइंट पाँच इंटू, इसको सोल्व करते हैं तो अपने पास आएगा सत्तानवे इंटू टेन की पावर माइनस चार भाग पाँच इंटू टेन की पावर माइनस दो। जब पाँच का भाग सत्तानवे में दोगे तो आपके पास आएगा उन्नीस पॉइंट चार इंटू टेन की पावर माइनस दो है और ऊपर जाएगा प्लस का दो हो जाएगा और आपके पास बचेगा टेन की पावर माइनस दो। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उन्नीस पॉइंट चार इंटू टेन की पावर माइनस दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है बी ए से छः गुना ज़्यादा दक्ष है, यदि दोनों मिलकर एक काम को छियासठ दिन में कर सकते हैं तो आपको बताना है कि बी अकेला कितने दिन में काम को ख़त्म करेगा। तो आपको दिया है जो बी है ए से छः गुना ज़्यादा दक्ष है तो ए की एफिशिएंसी हो जाएगी एक, जबकि बी की एफिशिएंसी हो जाएगी छः, दोनों की एफिशिएंसी हो जाएगी सात। और आपको दिया है दोनों मिलकर काम करते हैं छियासठ दिन में, अगर इसको छियासठ से गुना करूंगा तो इनका टोटल काम आ जाएगा। लेकिन आपको पूछा गया है बी अकेला कितने दिन में काम करेगा, बी की एफिशिएंसी है छः, अब इसमें अपन छः का भाग दे देंगे, छः का भाग देंगे तो ग्यारह बार जाएगा और ये आ जाएगा आपके पास सतहत्तर। तो इसका सही आंसर होगा सेवेंटी सेवन, यानी बी काम करेगा सतहत्तर दिन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है पाँच परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज की दर से तीन साल का चक्रवृद्धि ब्याज है तीन हजार सात सौ तिरासी, तो आपको पूछा है प्राप्त मूलधन पर समान समय और समान दर के लिए साधारण ब्याज निकालनी है। क्वेश्चन में रेट दिया गया है पाँच परसेंट और टाइम दिया गया है तीन वर्ष। अब अपन तीन साल का कंबाइंड रेट निकालते हैं तो इसको करेंगे सक्सेसिव से, तो ये हो जाएगा पाँच प्लस पाँच प्लस पाँच इंटू पाँच सौ। अब इसको सोल्व करते हैं तो ये हो जाएगा पाँच पाँच हो जाएगा दस प्लस ये हो जाएगा आपके पास पॉइंट पच्चीस, तो ये आपके पास आएगा दस पॉइंट पच्चीस। ये रेट आई है दो साल के लिए, लेकिन अपन को निकालनी है तीन साल के लिए, तो अपन अब करेंगे दस पॉइंट पच्चीस प्लस पाँच प्लस दस पॉइंट पच्चीस इंटू पाँच बटा सौ, तो आपके पास कंबाइंड रेट आ जाएगी पंद्रह पॉइंट सात छः दो पाँच परसेंट। ये आपके पास आ चुकी है तीन साल की कंबाइंड रेट और इसका मान आपको दे रखा है तीन हजार सात सौ तिरासी रुपये, यानी पंद्रह पॉइंट सात छः दो परसेंट का मान है तीन हजार सात सौ तिरासी, तो एक परसेंट का मान आ जाएगा दो सौ चालीस, यानी ये इसके दो सौ चालीस गुने पर है, यानी एक परसेंट का मान है दो सौ चालीस, तो सौ परसेंट का मान हो जाएगा चौबीस हजार, सौ परसेंट का मान आ जाएगा चौबीस हजार, यानी आपके पास मूलधन आ गया है चौबीस हजार। अब आपको बोला गया है मूलधन पर समान समय और समान दर के लिए साधारण ब्याज निकालना है। साधारण ब्याज का सूत्र होता है मूलधन इंटू दर इंटू समय बटा सौ। तो अपन ने मूलधन निकाला है चौबीस हजार इंटू आपके पास रेट है पाँच परसेंट, समय आपके पास तीन वर्ष बटा सौ, तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगी, आपके पास बचेगा दो सौ चालीस इंटू पाँच इंटू तीन। अब इसको सोल्व करोगे तो आपके पास आ जाएगा छत्तीस सौ, तो इसका साधारण ब्याज हो जाएगा छत्तीस सौ रुपये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक आदमी अंकित मूल्य के नौ बटा दस में किसी वस्तु को खरीदता है तथा उसे पाँच परसेंट की छूट में बेचता है, तो आपको बताना है कि लाभ प्रतिशत कितना होगा। तो आपको क्वेश्चन में दिया है एमपी के नौ बटा दस में किसी वस्तु को खरीदा जाता है, तो यहाँ से एमपी बटा सीपी आपके पास आ जाएगा दस बटा नौ, तो यहाँ से एमपी तो आ जाएगा दस और सीपी आ जाएगा नौ। अब क्वेश्चन में बोला गया है उसे पाँच परसेंट की छूट में बेचा जाता है और पाँच परसेंट का मतलब होता है एक बटा बीस। आपको पता होगा छूट हमेशा दी जाती है एमपी पर, और एमपी पर छूट देने के बाद में आता है एसपी, और यहाँ पे आपके पास एमपी है बीस और यहाँ पर एक की छूट दे दी तो एसपी आ जाएगा उन्नीस। यहाँ पर एमपी आपके पास है दस और यहाँ पर एमपी है बीस, इन दोनों को इक्वल करेंगे तो इसे अपन इसको दो से गुणा करेंगे तो इसको भी अपन दो से गुणा कर लेंगे तो ये आपके पास हो जाएगा अट्ठारह, तो यहाँ से सीपी हो जाएगा अट्ठारह और एसपी आपके पास यहाँ पर है उन्नीस।
अब क्वेश्चन में बोला गया आपको निकालना है लाभ परसेंट। यहाँ पे लाभ हो रहा है एक का, कितने पे लाभ हो रहा है अट्ठारह पे, इंटू अपन कर देंगे हंड्रेड, इसको अपन दो से डिवाइड कर देंगे तो ये हो जाएगा पचास बटा नौ, यहाँ से हो जाएगा पचास बटा नौ परसेंट। जब इसको सोल्व करोगे तो आपके पास आएगा पाँच सही पाँच बटा नौ परसेंट, तो लाभ हो जाएगा पाँच सही पाँच बटा नौ परसेंट का। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कथन से, आपको कथन दिया गया था बारह परसेंट रेट पर कोई प्रिंसिपल आठ साल में दुगना हो जाता है। दूसरा कथन आपको दिया गया था अट्ठारह परसेंट रेट पर कोई प्रिंसिपल पाँच साल में प्रिंसिपल का दुगना हो जाता है। अब आपको बताना है कि इन दोनों में से कौन सा कथन सही है। अपन मान लेते हैं कि मूलधन अपने पास है सौ रुपये। अब देखते हैं कि कौन सा कथन इसको सेटिस्फाई कर पाता है। साधारण ब्याज का सूत्र होता है मूलधन इंटू दर इंटू समय बटा सौ। अब पहला कथन सोल्व करते हैं तो मूलधन हो जाएगा सौ रुपये, दर है बारह परसेंट और समय है आठ साल बटा सौ, तो आपके पास साधारण ब्याज आ जाएगा छियानवे रुपये। मूलधन है सौ रुपये और साधारण ब्याज है छियानवे रुपये। जब ऐड करेंगे तो मिश्रधन हो जाएगा एक सौ छियानवे। यहाँ से आपको दिख रहा होगा ये इसको दुगना नहीं है, यानी कि कथन एक गलत है। मूलधन हो जाएगा सौ रुपये इंटू दर है अट्ठारह परसेंट इंटू समय है पाँच साल बटा ये कितना हो जाएगा सौ, तो सौ से सौ कैंसिल हो जाएगा तो साधारण ब्याज आ जाएगा नब्बे रुपये। यहाँ पे भी मूलधन है सौ रुपये, जब इसमें साधारण ब्याज ऐड करेंगे तो मिश्रधन हो जाएगा एक सौ नब्बे रुपये। यहाँ पर भी आपको दिख रहा होगा कि मूलधन का दुगना नहीं हुआ है, यानी कथन बी भी गलत है, तो इसका सही आंसर होगा डी, यानी दोनों गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था ट्राइंगल से, आपको इस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया था और आपको तीन स्टेटमेंट दिए गए थे। All perpendicular cut in incentre, दूसरा स्टेटमेंट है all side bisector cut in triangle, all angle bisector cut in triangle. आपको इस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया था और दो क्वेश्चन आपको डीआई से पूछे गए थे जो कि सिंपल सी डीआई पूछी गई थी। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही इस वीडियो को स्टडी ग्रुप में जरूर सेंड करना। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आपको पता है अपन एक मिलियन के करीब है, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके एक मिलियन कर दीजिए। अगर आपको इस वीडियो की pdf चाहिए तो टेलीग्राम से ऐड होकर वीडियो की pdf डाउनलोड कर सकते हो। Thank you watching this video, have a nice day.